मैं फिल सजी है कुछ खास लोगों की कर रहे हैं सब सेरों साहिरी पर गौर मैं फिल सजी है कुछ खास लोगों की कर रहे हैं सब सेरों साहिरी पर गौर आज बनाओं इस सा मैं भी इस मैं फिल का नाम है मेरा किसन महोर आज मेरी रूह एक दफा फिर मौस से टकराई है मौश से टकराई है लगता है मेरे महबूब ने मेरी जूटी कसम खाई है बो जो मेरी कब्र पर बैठकर आंसू बहा रहा है उसके असकों पर मजजा कब्र में लाश मेरी उसी नदफनाई है नदेखा बक्त उसके इंतजार में सुबा को साम कर दिया लिखा महबत उसे खुद को बेवफा बदनाम कर दिया एक दिन अपने ही दोस्तों की महफिल में कहा एक दोस्त ने किसन उस लड़की की यादों ने तुझे उसका गुलाम कर दिया एक है कि कभी जवाब दिये ही नहीं उसने मेरे सवाल के जिसम पर निशान है जिस जलती मशाल के गौर से देखना उसके सफेज सूट पर आज भी है निशान मेरे हातों से लगाए गए गुलाल के जो परिंदा कहते हैं मुझे जो परिंदा कहते हैं मुझे कोई बताओ नै केदी हैं हम आज भी उन जुल्पों के जाल के यारो मानो एक बात मेरी सच कहूं तो यारो मानो एक बात मेरी सच कहूं तो इसक मैं कुछ नहीं मिलता सिवाए मलाल के शायद इसलिए दिल तोड़ जाते हैं महभू क्योंकि बाजारों में बेवफा जिस्मों के दाम है कमाल के एक है कि किसी के ठुकराए जाने पर तुके उतना परेशान है उडान भरने के लिए अभी खुला पूरा आसमान है माने कहा कल सच वता तेरे फोन में है जिसकी फोटो क्या तेरी सट पर उसी लड़की की लिपिस्टिक का निशान है मैं आज भी उसकी रिकॉर्डिंग को सुनता हूँ ऐसे जैसे रमजान रातों में कुरान सुनता कोई मुसल्मान है जो कभी तुझसे सीधे मूँ बात नहीं करते थे किसन तेरी तरक्की देखकर आज तू उन सबका महमान है यह तरक्की वर्ड मैंने इसलिए वो अड़ किया था अब इसका मतलब समझाता हूँ आपको कि जिसका खुद नहीं था अच्छा क्यारेक्टर वो बता रही है जमाने को मेरा क्यारेक्टर और छोड़ कर गई थी तुझ इसकी मौबबत का चेप्टर आज है वो इंटीरियर डिजाइनिंग का कॉंट्रेक्टर उनके दिये मुर्जाए गुलाब दुबारा खिलना सके जलते रहे आदों में जिनकी उनसे दुबारा मिलना सके और महबबत से डूबे थे कभी जिस समंदर में मलाल रहा हमबन उस दरिया के साहिल ना सके यूं तो कई खूबसूरत मुस्कान देखी इन नजरों ने पर किसी गैरलबों की मुस्कान पर देख बोत तिलना सके बो जब सोया था मेरे कांदे पर सर रख कर ना खुल जाए नींद इस बजा से हम हिलना सके यार गर हो कोई तो दवा दो ऐसी जो दूआ बन के निकले निकले दम जिसम से या फिर गम मरहम बन के निकले चाहता हूँ एक दफा तो उस बंद खिड़की से परदा निकले फिर उस खिड़की से वो रौसन चहरा चांद बन के निकले उसके दिये जख्म किसी दवा दूआ मरहम से ना निकले निकले वो जख्म महफिल महफिर अलफास बन के निकले